हलो दोस्तों गुड मोर्निंग आप सभी कैसे हो आज मैं आपको आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि किस दिशा में लगाया गया मनी प्लांट छप्ड फाल के देगा दौलत मनी प्लांट कहां और कब लगाना चाहिए और लगाने से क्या फायदा होता है तो इसके बारे में आज विस्तार से बात करेंगे आप बस वीडियों को भगा के नहीं देखना और जब तक पूरा वीडियों देखोगे नहीं तब तक आपको पूरा पता नहीं पड़ेगा कि क्या इसे मनी प्लांट काम करता है क्या होता है कैसे सब कुछ तो पताने जा रहा हूं मनी प्लांट के बारे में वास्तु सास के मुताबिक मनी प्लांट को हमेशा घर के दच्छिड और पूर के दिशा में लगाना चाहिए वो दिशा अगनी कोण माना जाता है और वहां लगाने से सुम माना जाता है इस दिशा का प्रतनिधित यानि की सुक्रगरह कहते हैं यानि उस कोणे को सुक्रगरह कहते हैं और इस दिशा के देवता श्री गड़ेह जी महराज का है इससे घर में समृद्धी यहां गड़ेश जी रहेंगे वहां लच्षमीजी रहती ही है इसलिए इस तिसां में मनी प्लांट लगाने से घर में सुक्समृद्धी बढ़ जाती है और आर्थिक लाब भे होता है तंगी दूर हो जाती है तो मनी प्लान्ट जैसे जैसे बताया गया है इस वीडियो में आप उसी तरह लगाएं थिर उसके बाद लाफ राफ तो होगा तो हमारे वीडियों को देखने के लिए आप सभी को धन्वाद करता हूँ इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल की घंटी जरूर दबा देना क्योंकि आगे आने वाला वीडियों आप